Hello everyone, welcome to our channel Nalanda hashtag A J classes. आज हम लोग 12thchemistry में क्वेश्चन सीखने वाले हैं। How will you prepare ethanol into methanol. इसका दूसरा नाम है ethyl alcohol into methyl alcohol. इसका केमिकल फॉर्मूला है हमारा C H three C H two O H. इसको हमें कन्वर्ट करना है C H three O H में। ये हमारे अनसॉल्व में क्वेश्चन आया है what happens when में। आपको directly C H three C H two O H को सी एच थ्री ओ एच में कन्वर्ट करना है। चलिए देखते हैं इसको। तो ये हमारा स्टेप वन यहाँ पे होगा, formation of ethanol. Formation of ethanol. First, first of all हमें यहाँ पे ethanol बनाना है, तो हम लोग ले लेंगे यहाँ पे C H three C H two O H. Ethanol लिया है हमने यहाँ पे। ethanol की ऑक्सीडेशन कराएँगे हम लोग, ethanol का ऑक्सीडेशन कराएँगे। ऑक्सीडेशन हमेशा साथ किसके साथ होता है? ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के साथ। यहाँ पे हम लोग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट लेंगे K two C R two O seven और साथ में लेंगे H two S O four. K two C R two O seven को हम लोग यहाँ कहते हैं potassium dichromate. H two S O four हमारा यहाँ पे सल्फ्यूरिक एसिड है। जैसे ही इसका हम ऑक्सीडेशन कराएँगे ethanol का, तो हमें मिलेगा C H three C H O, C H three C H O. ये है हमारा ethanol. Ethanol इसको हम लोग एसिटल्डिहाइड भी कहते हैं, एसिटल्डिहाइड। तो फर्स्ट स्टेप हमारा यहाँ पे हम लोग ने ethanol का ऑक्सीडेशन कराया है K two C R two O seven और H two S O four की प्रेजेंस में। तो हमें यहाँ पे मिला है C H three C H O, जिसे हम लोग कहते हैं ethanol या एसिटल्डिहाइड। अब स्टेप नंबर टू में हम लोग चलेंगे, तो स्टेप टू हमारा यहाँ पे हो जाएगा formation of acetic acid. Formation of acetic acid. अब जो ये ethanol हमें मिला था उससे हम लोग एसिटिक एसिड बनाएँगे। तो ले लेते हैं ethanol C H three C H O. ये ethanol हमें इस रिएक्शन से मिला था। अब इसका भी हम लोग को ऑक्सीडेशन कराना है वापस से, फिर से ऑक्सीडेशन कराएँगे K two C R two O seven की प्रेजेंस में, साथ में ले लेंगे H two S O four. तो हमें हमारा मिल जाएगा एसिटिक एसिड। ये ऑक्सीजन यहाँ पे ऐड हो जाएगा, C H three single bond C double O H. ये हमारा एसिटिक एसिड तैयार हो गया। अब स्टेप नंबर थ्री में हम लोग चलेंगे। स्टेप थ्री हमारा यहाँ पे है formation of sodium acetate. Formation of sodium acetate.
हम अपना एसिटिक एसिड ले लेंगे यहाँ पे, C H three single bond C double O H. Acetic acid की रिएक्शन हम लोग कराएंगे एन ए ओ एच के साथ। ये हमारा क्या है, सोडियम हाइड्रोक्साइड, सोडियम हाइड्रोक्साइड। ये रहा हमारा एसिटिक एसिड जो कि बेस है हमारा, ये एसिड, एसिड है, ये हमारा बेस है। जैसे ही इन दोनों की हम लोग रिएक्शन कराएंगे तो हमें हमारा मिल जाएगा यहाँ पे सी एच थ्री, ये part C H three C O O N A, ये पार्ट अलग निकल जाएगा और ये एच और ये ओ एच वाटर रिलीज़ कर देंगे यहाँ से। तो यहाँ से ये हमारा वाटर निकल गया, साथ में हमें हमारा मिल गया C H three C O O N A. ये हमारा है सोडियम एसीटेट, सोडियम एसीटेट। तो ये हमारा स्टेप नंबर थ्री कंप्लीट हो गया है। अब चलेंगे स्टेप नंबर फोर में। स्टेप फोर हमारा यहाँ पे है formation of methane, formation of methane. यहाँ पे हमारा मीथेन का फॉर्मेशन होना है। अब जो ये हमारा सोडियम एसीटेट बना है C H three C O O N A, ये हमारा था सोडियम एसीटेट। इसकी रिएक्शन कराएंगे हम लोग N A O H plus C A O, sodium hydroxide और कैल्शियम ऑक्साइड के साथ में रिएक्शन कराएंगे। तो हमें हमारा मिलेगा यहाँ पे सी एच फोर मीथेन जो कि गैस है, हाइड्रोकार्बन कैटेगरी है ये। साथ में हमको मिलेगा N A two C O three sodium carbonate, sodium carbonate, साथ में कैल्शियम भी मिलेगा हमें। तो ये स्टेप फोर रिएक्शन थी जहाँ पे हम लोग ने फॉर्मेशन ऑफ मीथेन देखा। अब चलते हैं स्टेप नंबर फाइव में। तो ये रिएक्शन लंबी है, छः नंबर में आपका ये पूछा गया है डायरेक्ट। स्टेप नंबर फाइव है हमारा formation of methyl chloride, methyl chloride. Step four में जो हमारा मीथेन मिला है उसकी हेल्प से हम लोग मिथाइल क्लोराइड बनाएंगे स्टेप फाइव में। तो कुछ नहीं करना है, मीथेन को ले लेना है, साथ में क्लोरीन को ले लेना है। तो मीथेन की रिएक्शन हम लोग क्लोरीन से करा देंगे। ये रहा हमारा मीथेन और ये क्लोरीन। जैसे इनकी रिएक्शन कराएंगे तो हमारा यहाँ पे मिलेगा C H three C L, C H three C L, इसे बोलते हैं हम लोग मिथाइल क्लोराइड। साथ में इसमें से मीथेन में से एक एच और सी एल में से एक सी एल मिल जाएगा हमको H C L, hydrochloric acid. तो स्टेप फाइव में हमारा मिथाइल क्लोराइड रेडी है। अब लास्ट स्टेप हमारा है steps number six, step number six, जिसमें हम लोग methanol को बनाएंगे अपना फॉर्मेशन ऑफ methanol. ये हमारी लास्ट स्टेप की रिएक्शन है। जो हमें स्टेप फाइव में मिथाइल क्लोराइड मिला है उसको ले लेना है यहाँ पे C H three C L. यहाँ पे हम लोग लेंगे के ओ एच, ये हमारा दूसरा बेस है जिसे बोलते हैं पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड। ये भी हमारा एक बेस है, स्ट्रॉन्ग बेस है एल्कली कैटेगरी का। ये रहा हमारा मिथाइल क्लोराइड। जैसे इसके हम लोग रिएक्शन कराएंगे तो हमें हमारा ये सी एच थ्री और ये ओ एच, ये दोनों साथ में मिल जाएंगे, बनाएंगे C H three O H methyl alcohol, methyl alcohol. साथ में हमारा ये के एंड ये सी एल, ये मिलेंगे, बनाएंगे के सी एल पोटेशियम क्लोराइड। ये हमारा एक सॉल्ट का डेवलप हुआ है यहाँ पे, पोटेशियम क्लोराइड, ये हमारा सॉल्ट था। तो ओवरऑल हमारी ये रिएक्शन थी, सिक्स स्टेप रिएक्शन है, इंपॉर्टेंट है। एक बार रिवाइज करते हैं इसको हम लोग। तो क्वेश्चन हमारा था how will you prepare ethanol into methanol और ethyl alcohol into methyl alcohol या C H three C H two O H into C H three O H. First step हमारा यहाँ पे था formation of ethanol, sorry formation of ethanal. हमने ethanol की रिएक्शन करा दी थी K two C R two O seven और H two S O four के साथ, जो कि हमारा यहाँ ऑक्सीडाइजिंग एजेंट था, तो हमको मिला C H three C H O ethanol. Next हमने formation of acetic acid step number two था हमारा, तो हम लोग ने एसिटल्डिहाइड फर्स्ट स्टेप से उठाया, उसका ऑक्सीडेशन किया, हमको मिला acetic acid. Step number three में हम लोग गए formation of sodium acetate. Acetic acid को हम लोगों ने उठाया, सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ रिएक्शन कराई, हमें हमारा मिल गया sodium acetate. Step number four में हमें मीथेन बनाना था, एसिड सोडियम एसीटेट को हमने उठाया और सोडियम हाइड्रोक्साइड और कैल्शियम ऑक्साइड के मिक्सचर के साथ में रिएक्शन कराई, तो हमें हमारी मीथेन गैस प्रोवाइड हुई। अब इस मीथेन गैस को हम ले गए स्टेप नंबर फाइव में, क्लोरीन के साथ रिएक्शन कराया तो हमें हमारा मिल गया methyl chloride. Step number six में जाएंगे तो इस मिथाइल क्लोराइड की रिएक्शन हम लोग कराएंगे पोटेशियम हाइड्रोक्साइड के साथ और हमें हमारा फाइनल प्रोडक्ट मिथाइल अल्कोहल मिल जाएगा। तो ओवरऑल रिएक्शन देखते हैं यहाँ पे हम लोग। हमारे पास था C H three C H two O H, हमने इसका ऑक्सीडेशन कराया। ऑक्सीडेशन कराने में हम लोगों ने ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या लिया, K two C R two O seven, साथ में लिया H two S O four, तो हमें C H three C H O acetaldehyde या ethanol प्रोवाइड हुआ। फिर से हमने इसकी ऑक्सीडेशन कराई K two C R two O seven के साथ में और H two S O four. इस बार हमें मिला acetic acid C H three C double O H. अब इस एसिटिक एसिड की रिएक्शन हम लोगों ने करा दी एन ए ओ एच के साथ में, तो हमें मिला C H three C O O N A sodium acetate. फिर हम लोगों ने इस सोडियम एसीटेट की रिएक्शन करा दी N A O H plus C A O, तो हमें हमारा यहाँ पे मिल गया C H four methane gas. अब इस मीथेन गैस की रिएक्शन हम लोगों ने करा दी सी एल टू के साथ में, तो हमें मिला हमारा C H three C L. अब इस C H three C L की रिएक्शन हम लोगों ने करा दी थी के ओ एच के साथ में, सॉरी हाँ के ओ एच के साथ में, तो हमें हमारा फाइनल प्रोडक्ट मिल गया था C H three O H methyl alcohol. तो ये एक चार्ट है, इसको आप लोग ड्रॉ कर सकते हैं पेज पे। तो ये ओवरऑल हमारा मिथाइल अल्कोहल था जिसको हम लोगों ने बनाया किसके हेल्प से, इथाइल अल्कोहल की हेल्प से। तो इसको आप लोग नोट्स बना के लिख लेंगे। ये ट्वेल्थ एग्ज़ाम में आपका आने वाले बोर्ड एग्ज़ाम में हेल्प करेगा बहुत। Take care, bye.